हेलो फ्रेंड्स, शैक्षिक प्रबंधन के अपने लास्ट वीडियो में हमने टाइम मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा, यानी कि समय प्रबंधन के बारे में पढ़ा। हम अपने आज के वीडियो में बात करेंगे पाठ सहगामी क्रियाओं के प्रबंधन के बारे में, ठीक है, कि हम कैसे पाठ सहगामी क्रियाओं का प्रबंधन करते हैं, ये होती क्या है, ठीक है। कई बार इससे पहले भी हम लोग इसके बारे में जान चुके हैं। तो पाठ सहगामी क्रियाएं ऐसी क्रियाओं को कहते हैं जो पढ़ाई के साथ साथ चलती हैं। जैसे एक गाने का कंपटीशन करा दिया, मेहंदी का कंपटीशन करा दिया किसी खास दिन, ठीक है, कोई प्रोग्राम वगैरह करा दिया, नाटक वगैरह करा दिया। तो ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये पाठ सहगामी क्रियाएं कहलाती हैं। देखिए, अगर हम बच्चों को सिर्फ पढ़ाते हैं तो सिर्फ उनका मानसिक विकास होता है, लेकिन हमें क्या करना है, बच्चे का सर्वांगीण विकास करना है। और सर्वांगीण विकास में शारीरिक, आध्यात्मिक, भावात्मक, नैतिक, हर तरीके का विकास आ जाता है। तो सिर्फ हम पढ़ाई से तो ये सारी चीज़ें नहीं कर सकते, ठीक है। तो कोई ना कोई गतिविधि कराते हैं, जैसे हमने क्या किया, भाषण प्रतियोगिता करा दी, ठीक है, किसी खास टॉपिक पर लेक्चर देना हो रहा है, ठीक है। तो उससे बच्चों में क्या हो रहा है कि भावात्मक गतिविधि जो विकास है वो भी हो रहा है, नैतिक विकास भी हो रहा है, ठीक है, आध्यात्मिक विकास भी हो रहा है, उन्हें कहानी हम सुना रहे हैं। तो ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं। तो जान लेते हैं इनके बारे में कि बच्चों के लिए शारीरिक, आध्यात्मिक, भावात्मक विकास, नैतिक विकास ज़रूरी है। विद्यालय में इनके विकास के लिए सह पाठ्यक्रम गतिविधियाँ पूरक के रूप में कार्य करती हैं, ठीक है। तो एक पूरक के रूप में ये कार्य करती हैं, क्योंकि हम सिर्फ मानसिक विकास कर सकते हैं पढ़ाई के साथ, ठीक है। लेकिन अगर हम जब ये गतिविधियाँ भी कहते हैं तो इन गतिविधियों में क्या होता है कि और जो विकास के पार्ट हैं, जैसे कि शारीरिक, आध्यात्मिक, भावात्मक, नैतिक, ये भी हो जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाती हैं, सह पाठ्यक्रम गतिविधियाँ कहलाती हैं। यह शैक्षिक गतिविधियाँ या पाठ सहगामी क्रियाएं पाठ्यक्रम का ही नहीं, ज़िंदगी का भी महत्वपूर्ण हिस्सा है, ठीक है। पूरी ज़िंदगी भर अब ये चलती रहती हैं गतिविधियाँ, ठीक है। पढ़ाई के साथ नहीं चल रही हैं तो क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं तो चल ही रही हैं। अब माध्यमिक शिक्षा आयोग ने क्या कहा है इसके बारे में, पाठ्येतर क्रियाएं विद्यालय का आंतरिक भाग है जिनका कार्य एक नियोजित संगठन एवं मजबूत विचारों का निर्माण करना है, ठीक है। तो पाठ्येतर क्रियाएं समझ रहे हैं ना, जो पढ़ाई के साथ चल रही हैं, ऐसी क्रियाओं को हम लोग पाठ्येतर क्रियाएं कहते हैं। तो ये क्या है कि विद्यालय का आंतरिक भाग है जिनका कार्य क्या होता है, एक नियोजित संगठन एवं मजबूत विचारों का निर्माण करना होता है, ठीक है। तो ये माध्यमिक शिक्षा आयोग के अनुसार है, इसे याद कर लेना इंपॉर्टेंट है। अब पाठ सहगामी क्रियाओं के उद्देश्य क्या होते हैं, तो पहला उद्देश्य तो यही है कि बालकों का सर्वांगीण विकास करना, ठीक है, कि बच्चों का हमें विकास करना है। दूसरा है कि छात्रों को स्व अनुशासन सिखाना, ठीक है, बच्चे खुद अनुशासन सीखें ये चीज़। तीसरा है कि विद्यालय विभिन्न वातावरणों से आए वातावरण में सहयोग की भावना का विकास करना, ठीक है। हर कैटेगरी के बच्चे होते हैं और हर वातावरण से आए हुए बच्चे होते हैं, कुछ गरीब होते हैं, कुछ अमीर होते हैं, कुछ मिडिल फैमिली के होते हैं, तो उनमें क्या है कि सहयोग की भावना का आपका विकास करना है, ठीक है, उन्हें ये चीज़ सिखाना है। फिर है कि विद्यालय के संपूर्ण शैक्षिक कार्यक्रम तथा विद्यालय की चारित्रिक भावना का विकास करना, ठीक है। तो आप प्रोग्राम के माध्यम से क्या करेंगे, बच्चों में जो चारित्रिक विकास है उससे उसका विकास करेंगे, ठीक है। फिर है कि छात्रों को भावी जीवन के लिए तैयार करना है, मतलब आगे के जीवन के लिए तैयार करना, उन्हें पहले से हर चीज़ सिखा देना कि प्रोग्राम के माध्यम से या किसी और माध्यम से वो जाने कि ये चीज़ गलत है, ये चीज़ सही है, ठीक है। तो उन्हें भावी जीवन के लिए तैयार करना है। अब विविध पाठ सहगामी क्रियाएँ, ठीक है, कौन-कौन सी पाठ सहगामी क्रियाएँ होती हैं, एग्जाम्पल अगर पूछ लिया जाता है कि किन्हीं पांच पाठ सहगामी क्रियाओं के नाम लिखो तो आप इनको लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हैं विविध पाठ सहगामी क्रियाएं जो पढ़ाई के साथ चलती है, इसमें खेल आ जाता है, ठीक है। आप किसी दिन गेम्स करा सकते हैं, जैसे खो खो कंपटीशन करा दिया या कैरम कंपटीशन करा दिया या क्रिकेट कंपटीशन करा दिया, ठीक है। तो ये भी क्या है, पाठ सहगामी क्रिया है। उसके बाद शैक्षिक तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम जो होते हैं, ठीक है, जिसमें नाटक वगैरह आ जाता है, डांस वगैरह आ जाता है, ठीक है, या सिंगिंग वगैरह आ जाती है। तो ये होती हैं शैक्षिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम। फिर राष्ट्रीय पर्व जो होते हैं, पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी, इन पर जो होते हैं, ठीक है, वो राष्ट्रीय पर्व हो जाएंगे, वो भी क्या है, पाठ सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत आएगा। फिर शैक्षिक भ्रमण के आप बच्चों को कहीं घुमाने ले गए, ठीक है, किसी खास जगह या कोई हिस्ट्री से संबंधित कोई जगह है वहाँ पर आप घुमाने ले गए, तो ये भी क्या है, पाठ सहगामी क्रियाएँ हैं। फिर बागवानी जो होती है वो भी किस में आती है, पाठ सहगामी क्रियाओं में आती है। और जो फेयरवेल प्रोग्राम जो होता है आपका, ठीक है, ईयर के लास्ट में जो होता है, आपके सीनियर जाते हैं तो उनके लिए जो हम फेयरवेल प्रोग्राम रखते हैं, तो वो भी किस में आ जाता है, विविध पाठ सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत ही आ जाता है, ठीक है। तो इनके नाम आप लिख सकते हैं, ठीक है, अगर पूछा जाए एक नंबर में। अब किसी भी विद्यालय में आयोजित होने वाली पाठ सहगामी क्रियाएं, ठीक है, देख लेते हैं कि कौन-कौन सी पाठ सहगामी क्रियाएं हैं जो किसी विद्यालय में आयोजित की जाती हैं। इसमें दैनिक प्रार्थना सभा भी आ जाती है, ठीक है। जो दैनिक प्रार्थना सभा आपको पता है कि विद्यालय में जो सुबह-सुबह प्रार्थना होती है वो भी किसमें आएगी, पाठ सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत ही आती है वो, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं कि प्रार्थना सभा किसी धर्म विशेष पर आधारित नहीं होनी चाहिए, बल्कि किस पे होनी चाहिए, मानवीय मूल्यों पर आधारित होनी चाहिए, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा कि अगर पूछा जाए कि विविध जो पाठ सहगामी क्रियाएं विद्यालय में होती हैं उनके बारे में लिखिए, तो इसमें आप क्या-क्या लिखेंगे, तो पहला पॉइंट डालेंगे दैनिक प्रार्थना सभा के बारे में। इसके बारे में बताएंगे कि जो प्रार्थना होती है वो किसी धर्म विशेष से नहीं होनी चाहिए संबंधित, ठीक है, बल्कि मानवीय मूल्यों पर आधारित होनी चाहिए। दूसरा है कि छात्रों द्वारा प्रतिदिन समाचार पठन हो, ठीक है। ये प्रार्थना सभा की ही बात हो रही है कि जो प्रार्थना सभा के बारे में आपने पढ़ा होगा कि प्लेस वगैरह कराते हैं, ठीक है, समाचार पत्र की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है, हेडलाइंस वगैरह वो बताई जाती हैं, ठीक है, या कोई टीचर स्टोरी बताता है या कोई नई चीज़ बताता है आपको, थॉट वगैरह बताए जाते हैं, ठीक है, जिसमें कोई ना कोई विचार रखा जाता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं प्रार्थना सभा में, तो उसी के बारे में आपको लिख देना है कि छात्रों द्वारा प्रतिदिन समाचार पठन हो, प्रार्थना करते समय सभी प्रार्थनाएं की मुद्रा अपनाएं, ठीक है, कि ऐसे नहीं कि कैसे भी खड़े हो गए कैसे भी बैठ गए, ऐसा नहीं है, जो भी प्रार्थना की मुद्रा होती है उसे अपनाना चाहिए। अब दूसरा पॉइंट क्या है कि शैक्षिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम, ठीक है, ये भी विद्यालय में होते हैं, इनमें क्या क्या आ जाता है, तो इसके अंतर्गत वाद विवाद, कविता पाठ, भाषण, निबंध लेखन, अंत्याक्षरी, समूहगान, नाटक, देशगान, क्विज आदि कार्यक्रम आते हैं। तो ये सारे कार्यक्रम विद्यालय में कराए जाते हैं, तो ये किसमें आते हैं, शैक्षिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम में आ जाते हैं। तो ये याद रखना कि डिबेट वगैरह जो होती है, वाद विवाद, जो कविता पाठ है, भाषण, निबंध लेखन है, अंत्याक्षरी, समूहगान, नाटक, देशगान, क्विज, ये सारे किसमें आते हैं, शैक्षिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम में आ जाते हैं। फिर हमने बात की थी राष्ट्रीय पर्व की, तो इसमें तीन राष्ट्रीय पर्व आते हैं, पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी और दो अक्टूबर।
जिसमें सभी छात्रों की तथा शिक्षकों की उपस्थिति अनिवार्य होती है, ठीक है। ये राष्ट्रीय पर्व है, इनमें जाना ज़रूरी रहता है। फिर फोर्थ पॉइंट है शैक्षिक भ्रमण एवं पिकनिक, ठीक है, इसके बारे में जान लेते हैं। शैक्षिक भ्रमण तथा पिकनिक का आयोजन भी पाठ्य सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत किया जाता है। कुछ विषयों में शैक्षिक भ्रमण का विशेष महत्व होता है, जैसे भूगोल, इतिहास, वनस्पति विज्ञान, ठीक है। तो ये ऐसे सब्जेक्ट इसमें आपको शैक्षिक भ्रमण कराना ही होता है। फिर प-, पांचवा जो था आपका वो था बागवानी। बागवानी से तात्पर्य पौधों, फलों, सब्जियों तथा फलों की खेती करने के विज्ञान से है। इसके द्वारा फल, सब्जी और औषधि का उत्पादन, फल फूलों आदि का ज्ञान प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो बागवानी का मतलब ये नहीं कि आप क्या करें, इस पूरे विज्ञान वगैरह उन्हें पढ़ाएं, बस आपको बागवानी बच्चों को सिखानी ताकि बच्चे सीखें कि बागवानी का कितना इंपॉर्टेंट रोल है हमारे जीवन में, क्यों ज़रूरी है, ठीक है, पेड़ लगाना क्यों ज़रूरी है। तो बहुत सारा ज्ञान उन्हें मिलता है, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं उन्हें, ठीक है। उसका जो लास्ट मैंने आपको फे-, फेयरवेल प्रोग्राम बताया था, जिसे हम लोग सत्रांत समारोह भी कहते हैं हिंदी में। सत्र के अंत में होने वाला समारोह सत्रांत समारोह कहलाता है। प्रत्येक शैक्षिक सत्र के समापन पर कई शैक्षिक तथा सांस्कृतिक गतिविधियों का आयोजन किया जाता है, ठीक है। तो फेयरवेल में आपको पता है बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसमें कोई ना कोई स्टूडेंट गाना भी गाता है, कोई डांस भी करता है, ठीक है, कुछ अपने सीनियर के लिए अच्छी बातें भी बोलता है, तो कई सारी चीज़ें होती हैं इसमें। तो ये वही है सत्रांत समारोह कि सत्र के अंत में होने वाला जो समारोह है वो सत्रांत समारोह कहलाता है। इसमें प्रत्येक अ, शैक्षिक सत्र के समापन पर कई सारे शैक्षिक तथा सांस्कृतिक गतिविधियों का आयोजन किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी क्या पाठ सहगामी क्रियाएं, ठीक है। इनके बारे में आप लिख सकते हैं अगर पूछा जाता है, ठीक है। एक नंबर में ही आएगा, दो नंबर में भी आता है, तो इनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। बस आप पॉइंट्स याद कर लेना, इसके बारे में तो आप लिख ही लेंगे, ठीक है। पॉइंट्स याद कर लेना, जैसे क्या है कि सबसे पहला क्या है, प्रार्थना, दैनिक प्रार्थना सभा हो जाएगी। दूसरा पॉइंट हो जाएगा शैक्षिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम, फिर तीसरा राष्ट्रीय पर्व, चौथा शैक्षिक भ्रमण एवं पिकनिक, पांचवा बागवानी और लास्ट हो जाएगा सत्रांत समारोह। ये हेडिंग याद कर लेंगे, उसके बाद तो इनके बारे में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका यहीं पे कंप्लीट होता है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.